हेलो दोस्तों, S.k_mobile_work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों देखिए, मेरे सामने बी तीन सौ दस का मोबाइल आया सैमसंग का रिपेयर होने। इसमें समस्या ये है कि इसमें चार्जिंग तो दिखा रहा है, सो तो कर रहा है, पर लेकिन जो है चार्जिंग रुक नहीं पा रही है। मतलब कहने का ये है कि चार्जिंग दिखा रहा है पर बैटरी हमारी भर नहीं पा रही। एक घंटा, दो घंटा, पूरा रात, सारे दिन रात कैसे भी लगा लो, पर किसी भी चार्जर से लगा लो, इसमें चार्जिंग रुक नहीं पा रही है, यानी बैटरी फुल चार्ज नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों इस मोबाइल को करते हैं रिपेयर। ऐसी कंडीशन में सबसे पहले मैं बैटरी का वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ आपको कि बैटरी में कितने वोल्टेज हैं, और फिर ठीक करने के बाद दिखाएंगे कितने वोल्टेज दिखाता है। तो यहाँ पे आपको वोल्टेज नोट करने लेने हैं। देखिए थ्री पॉइंट पच्चीस छब्बीस छब्बीस है, थ्री पॉइंट छब्बीस वोल्टेज है, ठीक है। अब इसमें आपको चार्जिंग की पिन लगानी है मोबाइल में। मोबाइल में चार्जिंग की पिन लगाने के बाद जो बैटरी कनेक्टर पे आपको फोर पॉइंट चौदह वोल्टेज से ऊपर आनी चाहिए, या फोर पॉइंट दस से ऊपर हो तब भी चलेगा। देखिए वन पॉइंट पचासी वोल्टेज आ रहे हैं, जो कि ये गलत है। दोस्तों जब इस तरह की समस्या आती है, हमारी चार्जिंग आईसी की प्रॉब्लम होती है। और दोस्तों इसको रिपेयर कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही सस्ता ट्रिक। देखिए पहले यहाँ मॉडल नंबर देख लीजिए, बी तीन सौ दस, ये इसका मॉडल नंबर है सैमसंग का, ठीक है दोस्तों। ऐसी कंडीशन में आप दोस्तों क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या चेक करना चाहिए, हम कंप्लीट फुल वीडियो बताएंगे। दोस्तों हमारे चैनल पर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपको कुछ ना कुछ मोबाइल से रिलेटेड बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी, क्योंकि हमारा काम रोज़ का मोबाइल का है। देखिए दोस्तों इसे यहाँ पे अब हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हम आपको दिखाते हैं आपको क्या-क्या चीज़ चेक करनी है। यहाँ पे वन पॉइंट चौरासी वोल्टेज आ रही थी इसके बैटरी कनेक्टर पे चार्जिंग लगाने पे, जो कि गलत है, कम है। तो इस कंडीशन में दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे देखिए एक चार्जिंग आईसी लगी हुई है ये वाली। इस चार्जिंग आईसी ख़राब होने की वजह से समस्या आती है। सो तो कर रही है पर ये चार्जिंग नहीं बढ़ा रही है। तो यहाँ से पहले हम आपको बताना चाहते हैं, यहाँ पे एक डायोड लगा होता है, ये यहाँ से हमारी सप्लाई क्लियर करके बड़ी आई, छोटी आईसी तक जाता है, छोटी आईसी से सिग्नल देके हमारी बड़ी आईसी पे आता है, जो कि डिस्प्ले पे शो करता है। तो यहाँ पे हमें करना क्या है दोस्तों, कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आईसी वगैरह चेंज नहीं करनी। पहले मैं आपको एक बार दोबारा से यहाँ पे बैटरी कनेक्टर पे और वो सॉरी चार्ज चार्जिंग कनेक्टर यानी कि चार्जिंग जैक जो है उस पर वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। ग्राउंड आप कहीं भी लगा सकते हो, ब्लैक वाली प्रोब यानी या रेड वाली प्रोब लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। ग्राउंड मानी माइनस पे, बैटरी माइनस पे। और देखिए बैटरी जो हमारा चार्जिंग पिन है उसकी पॉजिटिव पे हमें सीधा हाथ वाली तरफ पे पाँच वोल्ट मिल रहे हैं, यानी कि सही है। अब यहाँ पे बैटरी कनेक्टर पे कम मिल रहे हैं। तो इस कंडीशन में दोस्तों अब करना क्या है, देखिए यहाँ पे आपको लेना है जीनर डायोड। ये पाँच वोल्ट का जीनर डायोड होता है, ये पंद्रह सौ एम एच तक की बैटरी पे काम कर जाता है। तो इसकी तो आठ सौ एम एच की होती है, तो बहुत परफेक्ट काम करेगा ये। तो ये पाँच वोल्ट का हमें जीनर डायोड लेना है। इस जीनर डायोड को इसमें कैसे कैसे कहाँ पे लगाना है, जो कि चार्जिंग हमारी फास्ट भी हो और फुल प्रोटेक्शन हो और ना हमारी बैटरी फुल है ना कोई दिक्कत हो कभी कभी। तो जो पॉजिटिव पिन है बैटरी की, वहाँ से यहाँ ऊपर तक एक जंपर काट लेंगे हम और उसको हम लगाएंगे। दोस्तों हमने यहाँ पे देखिए एक जंपर काट लिया है, मतलब जंपर वायर होती है ये।
तो इसको यहाँ पे पॉजिटिव पिन पे कनेक्ट करेंगे, बैटरी की पॉजिटिव वाली साइड, यानी कि बैटरी की जो यहाँ पे जैक लगा हुआ है, बैटरी वाला जैक, इसकी पॉजिटिव साइड पे जंपर कर देंगे, यानी सोल्डिंग कर देंगे यहाँ पे इसकी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे सोल्डिंग करने के बाद इसे ऊपर तक लेके जाएंगे। ऊपर तक ले जाने के बाद यहाँ पे कोई होल वगैरह में नहीं निकालना, बाद में क्या होगा सोर्टिंग होके कट जाएगा, कभी कुछ हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए, मैंने पहले देख सकते हो मैंने कैसे लगा ये पॉजिटिव वाली साइड पे, ठीक है, जंपर लगा दिया है, यानी कि एक वायर बारीक, ठीक है। इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे हल्की हल्की टेप लगानी है जंपर से नीचे, मतलब जंपर को ढकने के लिए पहले यहाँ पे हल्की हल्की टेप लगाएंगे और उसके ऊपर जंपर को लगा के फिर दोबारा टेप लगाएं। उससे क्या होगा, ना तो कभी जंपर टूटेगा और ना ही हमारा ये ब्रेक होगा जल्दी से, और लाइफ बनी रहेगी फ़ोन की, सही सलामत रहेगा। तो जैसे भी करके आपको जंपर को बोर्ड से अटैच भी नहीं रखना, मतलब बोर्ड में टच नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस तरह से कर ले जाना ऊपर तक। अब ये है हमारा जेनर डायोड, इसमें एक तरफ काली पट्टी है, एक तरफ रेड कलर का एरिया है। तो जिधर रेड कलर का एरिया है वो आपको जैक की तरफ रखना है, और जिधर आपकी काली पट्टी है वो बैटरी वाले जैक की तरफ रखनी है, यानी कि जिधर से जंपर आ रहा है। जिस तरह से मैं यहाँ पे देख रहे हैं आप दोस्तों, मैंने कैमरे को जूम कर दिया है वैसे, देखिए इस तरह से जिधर रेड की पट्टी अब इसे थोड़ा सा यहाँ से काट लेंगे क्योंकि इसकी लेग काफ़ी बड़ी है। और इसकी सोल्डिंग हमें प्लस पाँच वोल्ट पे कर देनी है, मतलब जैक की जो प्लस वाला पाँच वोल्ट है उस पर हमें इसकी सोल्डिंग कर देनी है, सिंपल तरीके से, कोई जल्दबाजी नहीं, आराम से कर देनी है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे इसकी सोल्डिंग करने के बाद इसकी देखिए सोल्डिंग कर दी। अब इसकी जो अगले वाली लेग है प्लस जो आउटपुट देगा हमारे फोर पॉइंट तीस के आसपास वोल्ट है, तो इसे काट देंगे, ठीक है। इसे काटने के बाद यहाँ पे आपको ये जो जंपर देख रहे हैं एक्स्ट्रा, ये इसमें लपेट देंगे जितना इसमें आता है, दो चार राउंड लेकर इसमें पॉजिटिव की तरफ जिनर के लपेट देंगे जो बैटरी की तरफ से आ रहा है, ठीक है ना। इसको यहाँ पे इस तरह से लपेट देंगे और फिर हमें इसकी करनी है सोल्डिंग, ठीक है दोस्तों। जैसे जैसे मैं बता इस तरह से करिए, कोई दिक्कत नहीं है इससे, आप बेफिक्र रहिए, ना कभी आपकी बैटरी फूलेगी ना कोई समस्या आएगी, और बेफिक्र होकर कर दीजिए क्योंकि हमें काफ़ी समय से करना, अब तक कोई शिकायत नहीं आई है। पर लेकिन लगाना है आपको यहाँ पे पाँच वोल्ट का ही जीनर है। और दोस्तों इस पर हल्का सा पेस्ट लगा के यहाँ पे इसकी सोल्डिंग कर देते हैं। तो इसकी सोल्डिंग करनी है आपको काफ़ी अच्छे से, क्योंकि दोस्तों इसकी सोल्डिंग अगर लूज़ रहेगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर बाद में हट सकता है बाहर। तो आयरन को थोड़ी देर टिका के रखना है, मतलब रोक के रखना है इस पर, थोड़ी देर होल्ड रखना है। तो इससे क्या होगा, जो इसकी जितनी भी पॉलिश थी उतर के सोल्डिंग अच्छे से चिपक जाएगी। तो दोस्तों देखिए कितनी अच्छे से हमने लगा दिया है ये, ठीक है। इस तरह से आपको सेम इस तरह से लगाना है, सिर्फ एक ही वायर। और अब हम यहाँ पे चार्जिंग का इसमें पिन लगा के एक बार इसकी वोल्टेज नाप लेते हैं बैटरी कनेक्टर पर कितनी आ रही है, ठीक है।
तो इसमें देखिए अब इसकी पिन हमने लगा दी। अब इसकी यहाँ पे वोल्टेज चेक करते हैं। पहले कितनी थी? वन पॉइंट इक्यासी बयासी थी। तो अब दोबारा से हम वैसे चेक करते हैं लगा कर। देखिए फोर पॉइंट अड़तीस आ रही है, कोई दिक्कत नहीं, अब बिल्कुल सही है, ज़्यादा नहीं है ये दोस्तों, थोड़े ये ज़्यादा है एक्सटर्नल का क्योंकि अभी खाली चल रहा है मोबाइल। अब मोबाइल जैसे बैटरी लग जाए फोर पॉइंट बीस पे आप रुक जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसे ऐसे ही पैक कर देते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे हमारा मोबाइल ही प्रॉपर ठीक है, फिर भी चेक करते हैं।
मैं आप।
आपके सामने अभी चेक भी करके दिखाऊंगा, चार्जिंग वगैरह भी सब कुछ, और बैटरी में वोल्टेज भी बढ़ा कर दिखाऊंगा। तो इसको प्रॉपर पैक कर लेते हैं। अगर दोस्तों प्रॉपर पैक नहीं होता है, जहाँ पे आपने जीना डायोड लगाया है वहाँ पे थोड़ी सी ऊपर बॉडी में कटिंग कर लेनी है, अगर प्रॉपर नहीं होता है पैक, दिक्कत आती है। अगर हो जाता है तो ठीक है, वरना कोई बात नहीं है, आप छोटी सी कटिंग कर सकते हो प्लास्टिक में। अब देखिए दोस्तों मैं बैटरी के अब वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ, थोड़ी देर लगाने के बाद जब दिखाता हूँ। देखिए तीन पॉइंट पच्चीस वोल्टेज है, ठीक है, यहाँ पे याद कर लीजिए, ठीक है, तीन पॉइंट पच्चीस है। देखिए मैं दोबारा भी दिखाना चाहता हूँ, तीन पॉइंट पच्चीस आ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमने बैटरी इसकी लगा दी, पहले चार्जिंग पिन लगाते हैं, ठीक है दोस्तों, चार्जिंग पिन लगा ली। यहाँ पे दोबारा से एक बार बैटरी कनेक्टर पे वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ आपको। देखिए फोर पॉइंट छत्तीस अड़तीस आ रहे हैं, छत्तीस सैंतीस। और यहाँ पे हमने बैटरी लगा दी है। अब इसमें देखते हैं चार्जिंग आएगी थोड़ी देर में, क्योंकि बैटरी काफ़ी डिस्चार्ज थी। देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे चार्जिंग आ चुकी है, ठीक है, चार्जिंग चल भी रही है। अब इसे दस से बीस सेकंड के लिए ऐसे छोड़ेंगे, देखते हैं कुछ वोल्टेज बढ़ते हैं या नहीं। देखिए हमने यहाँ पे इसको भी ऐसे छोड़ देना है, क्योंकि यहाँ पे आप चार्जिंग चेक कर रहे हैं दोस्तों, कोई डिस्प्ले वगैरह नहीं डालेंगे तुरंत चेक हो जाएगी। चार्जिंग इसमें रुक नहीं पा रही थी पहले, क्यों सीधी सी बात है, जब बैटरी के वोल्टेज से भी कम वोल्टेज बनने हैं तो वो चार्जिंग तो होगी नहीं। जब बैटरी के वोल्टेज से एक दो परसेंट या दस परसेंट वोल्टेज एक्स्ट्रा बनते हैं तभी बैटरी फुल चार्ज होती है हमारी, ठीक है दोस्तों, कोई भी बैटरी हो। और जब बैटरी के वोल्टेज से ही कम वोल्टेज बनेंगे तो सीधी सी बात है बैटरी तो कभी चार्ज होने वाली नहीं है। तो ठीक है दोस्तों, अब दोबारा इसकी बैटरी की वोल्टेज चेक करते हैं। पहले आपने देख लिया था, अब देख लिए तीन पॉइंट चौंतीस आ चुके हैं, जो कि वहाँ तीन पॉइंट पच्चीस थे दोस्तों, दस, दस पॉइंट वोल्टेज बढ़ चुके हैं इसमें। तो चार्जिंग कर रहा है, सीधी सी बात है, उसके पेच लगा के कस्टमर को दे सकते हैं और हमारा मोबाइल ही डन है। फिर भी मैं आपको एक बार यहाँ पे ऑन करके भी दिखा देता हूँ, ऑन कंडीशन में भी चार्जिंग चेक करके दिखा देता हूँ। पहले मोबाइल ऑन भी नहीं हो पा रहा था, जिसमें इतनी वोल्टेज कम थी। अब देखिए मोबाइल ऑन भी हो रहा है प्रॉपर तरीके से। अभी मैं यहाँ पे आपको चार्जिंग हटा कर भी दिखाऊंगा, लगा के भी दिखाऊंगा, ऑन कंडीशन में भी दिखाऊंगा कि ये काम करता नहीं। बहुत से कुछ कमेंट ऐसे आएंगे कि सर आपने ऑन तो करके दिखाया नहीं था, तो मैं ऑन भी करके दिखाऊंगा अभी। इसलिए कहता हूँ दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखा करो, मैं बिल्कुल फुल वीडियो बेहतरीन तरीके से बनाने की कोशिश करता हूँ आपको हर चीज़ दिखाने की, क्योंकि दोस्तों हम फेक वीडियो नहीं डालते हैं।
देखिए दोस्तों मोबाइल ऑन हो चुका है पूरा। अब यहाँ पे मैं चार्जिंग देखिए चल रही है वहाँ पे, आप गौर से देखिए, देखिए चार्जिंग बढ़ रही है, ठीक है। अब इसकी यहाँ पे पिन हटा देता हूँ मैं। अब देखिए मोबाइल भी ऑन हो चुका है, मोबाइल भी रुक चुका है, चार्जिंग बैटरी वगैरह सब कंप्लीट है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों से शेयर कर देना। जय श्री राम दोस्तों।